डाक्टर अज्जद और डाक्टर मौसमनम मिलके इसका आपरेशन किया है और मुझे लगता है कि 50% आपरेशन सफल रहा है और 50% टाका चलाने के बाद देखते हैं तो असलाम अलेकूम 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 आप अच्छे होंगे तो दोस्तों एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है तो अभी तो फिलहाल आज फ्राइडे है इस्पेसली सबको जुमा मुबारक और आज फ्राइडे था तो इसके लिए हम लोग थोड़ा जल् यहां मैंं सोता हूं और यहां कीचन और उसके बाद वातरूम उसके पर फिरी इसन्हाइप तो घाई ये रहा हमारा कीचन यह चुला है कुले पर चूला है बन रही है चाय के साथ भी कुछ है यहां पर सामान रखा हुआ है और यह चुला है इतना सा और इसके बाज में अभी खाली नहीं बातरूम इसके बातरूम है और उसके बाद इस्टोर रूम है यहां पर सामान रखे हुए है और कपड़े वगरा रखे जाते हैं तो चलिए हम लोग रेडी हो जाते हैं क्योंकि जुमेका टाइम हो रहा है तुम मिलते हैं रेडी हो नहीं कि बाद है कि लुदा है और यह ने उनके अपरो सन्दर्टम केज़िये और मुझे लगता है कि 50 परसेंट अपरेशन और सफ़ल रहा है और पचास सफेंट तहास परसें मिलंग्रम हंट टाकर चलाने के बाद पहुत है तो गहाई अपरेशन सपल रहा और हमारा फ 시mi आप रेसंग किया है तो गाइस फैनली हम लोग रेडी हो गए हैं आज यार कुरता पजा में मैं बहुत ही खुबसूरत लग रहा हूं और ये तोप में हमारे भाई मजलिस वाले भाई और ये डाक्टर अज्जद ये वीद्यों को सब वाइट वाइट पहने ये जीन्स पहने लेकिन जबर्दस लग रहा है और पीछे लुक रूम का अरे चाचा जी बिलकुल एक दब कत्री हो गए सेम सेम कत्री रूम के बाहर का नजारा ये है यही बाजों में चप्पल उतारी जाती है और यहां कपड़े सुखाए जाते हैं और यह रहा ये देखें यहां पर एले और इस तरफ देखें इस तरह बिलकुल मेदान है और आवी वी कत्री आदक कत्री हिंदी कत्री अगर बनाना है तो यहीं से अमारे रूम का डूर है में डूर यहां से साइड से भी है तो हम लोग रेड़ी हो गए है अब जा रहे हैं मस्जित के तरफ तो वहां का तो नजारा दिखाएंगे उसके बाद हम व्लॉग को एन करेंगे वहीं पर यार हम लोग निकल चुके है जुमा के नमास पढ़ने के लिए और सब लोग रेड़ी है सुर्मा नगाले में थोड़ा सा लेट हो गए हम लोग एक्दम लास्ट टाइम पर सुर्मा लगा है यार बहुत ज्यादा तकलिए तो यह सामने रही हमारी मस्जिद उस तरफ उस तरफ हमारी मस्जिद है और हम किसी दिन टाइम मिला है तो यार मैं इसरह कभी वीडियो बनाऊँगा आपको लोग को दिखाऊंगा कि कतर का गाओ होता कैसा है कि अर यह वाली जो बिल्डिंग दिक्रें यह इस गाओं की सबसे पुरानी बिल्डिंग है यह सबसे पुराना घर है इसकी छट भी लकडी की बनी हुई है इसका जो गारा लगा हुआ ये मिट्टी का है लेकिन बाद में इसको रेनुवेट करके इस पे प्लास्टर लगा दिया गया था अभी भी इसको देख सकते हैं साइड साइड में दिख रहा है इसकी छट सब तोटली जो है लकडी की बनी हुई थी तो अभी तो कोई नहीं रहता इसमें तो हम लोग आगे हैं मस्जिद के अगली वीडियो में तब तक के लिए अला आपिस